How to hide followers on Facebook in 2024 and how to hide following on Facebook in 2024। तो इस 2024 में स्टेप एंड प्रोसेस को कैसे अप्लाई करना है और फेसबुक पर जो फॉलोअर्स एंड फॉलोइंग है उन्हें अगर आपको हाइड करना चाहते हो तो उन्हें आप कैसे हाइड कर सकते हो। तो यहाँ पे गाइस रिसेंटली फेसबुक में एक अपडेट आया था जिससे कि आप अपने फेसबुक के प्रोफाइल को प्रोफेशनल मोड में कन्वर्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे जैसे आप प्रोफेशनल मोड में कन्वर्ट करोगे तो जो भी आपके फेसबुक के फ्रेंड्स हैं वो ऑटोमेटिकली आपके फॉलोअर्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो जैसे आप प्रोफेशनल मोड में कन्वर्ट करते हो तो आपके फेसबुक अकाउंट का जो लुक है वो आपको इस तरीके से देखने को मिलता है जैसे आप प्रोफेशनल अकाउंट में कन्वर्ट करते हो। तो अगर आपको कन्वर्ट करना है तो इसके लिए आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है, वन क्लिक का प्रोसेस है। जैसे आप ऑन करोगे तो उसके बाद आपका प्रोफेशनल मोड ऑन हो जाएगा। अब जैसे आप ऑन करोगे तो यहाँ पर आपके फॉलोअर्स और फॉलोइंग की जो लिस्ट है वो दोनों आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। अगर आपको चेकआउट करना है तो वन बाय वन आप क्लिक करके चेकआउट कर सकते हो और जिन्हें भी अगर आपको रिमूव करना है, ब्लॉक करना है, आप यहाँ से उन्हें रिमूव में ब्लॉक कर सकते हो। तो अब यहाँ पर क्वेश्चन है कि क्या हम इन्हें हाइड करके रख सकते हैं। तो फेसबुक में आपको एक सेटिंग मिलता है जिससे आप अपने फॉलोइंग लिस्ट को हाइड कर सकते हो, लेकिन फॉलोअर्स का जो लिस्ट है वो आपका बिल्कुल भी हाइड नहीं होता है। तो let me show you. तो यह इसके लिए आपको जाना है इस वाले सेटिंग में फॉलोअर्स एंड पब्लिक कंटेंट का एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, इस पर आपको टैप करना है। एंड उसके बाद नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा who can see your followers on your timeline, और उसके नीचे एक और ऑप्शन मिलेगा who can see the people page and list you follow. तो ये दोनों डिफ़ॉल्ट बेसिस पे पब्लिक है, तो आपको आप डिसाइड कर सकते हो कौन कौन आपके फॉलोअर्स एंड फॉलोइंग लिस्ट को देख सकता है, फ्रेंड्स या कोई भी नहीं। तो अगर आप चाहते हो कोई भी ना देखे तो इसके लिए आपको ओनली मी वाले ऑप्शन पे सेट करना है। तो यहाँ पे मैंने दोनों को ओनली मी वाले ऑप्शन पे सेट किया है। अब जैसे मैंने इसको सेट किया है उसके बाद मेरा जो फॉलोअर्स एंड फॉलोइंग है जिसमें से जो मेरा फॉलोइंग लिस्ट है वो यहाँ पर पूरी तरीके से हाइड हो जाएगा। अब उसके बाद मैं as a view as a visitor के ऑप्शन पे क्लिक करूँ तो यहाँ पर जब भी कोई मेरे फेसबुक प्रोफाइल पे विजिट करेगा तो उसे मेरे फॉलोइंग की जो लिस्ट है वो बिल्कुल भी यहाँ पर दिखाई देगी नहीं, बिल्कुल वहाँ पे ज़ीरो दिखाई देगा। लेकिन आप देखोगे फॉलोअर्स का जो लिस्ट है वो यहाँ पर हाइड नहीं हुआ है, because यहाँ पर गाइस 2024 ने फेसबुक में यहाँ पर इस फॉलोअर्स को हाइड करने का जो सेटिंग है उसे रिमूव कर दिया। तो यहाँ पर जब आप प्रीवियसली आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता था, जब आप एडिट प्रोफाइल के ऑप्शन पे जब आप क्लिक करते थे तो वहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता था जिससे कि आप अपने फॉलोअर्स को रिमूव कर सकते थे सेटिंग्स में। इसके लिए आपको बस एक अबाउट सेक्शन में जाना पड़ता था उस टाइम पे, प्रीवियसली अपडेट की बात करो। और उसके बाद जब आप डिटेल सेक्शन में जाते थे तो यहीं पर ही आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता था फॉलोअर्स रिमूव का। तो जैसा आप इस पर क्लिक करते रहे, अनचेक करते थे, आपको जो फॉलोअर्स है वो हट जाता था। बट अभी यहाँ पर 2024 में प्रॉब्लम ये है कि फेसबुक ने इस सेटिंग को यहाँ पे पूरी तरीके से रिमूव कर दिया है, जिसकी वजह से आपका फॉलोइंग लिस्ट हाइड हो जाता है, लेकिन जो फॉलोअर्स का जो लिस्ट है वो आपका फेसबुक बिल्कुल भी हाइड नहीं कर पाता है। तो ये सेटिंग आपको भी देखने को मिलेगा। तो बस ये वीडियो बनाने का पर्पस यही था। तो आ, अगर आप अपने फॉलोअर्स और फॉलोइंग को हाइड करना चाहते हो तो इसके लिए बस आप अपने फॉलोइंग लिस्ट को हाइड कर सकते हो कर सकते हो, लेकिन फॉलोअर्स का जो लिस्ट है उसे आप हाइड नहीं कर सकते हो। I hope ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल होगा।